नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे advance reason के बारे में और जानेंगे कि advance reason kya hota hai. तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जॉब करते हुए अपने पीएफ अकाउंट से एडवांस क्लेम के जरिए पैसा निकाल सकते हैं। तो जब भी कोई पीएफ मेंबर्स एडवांस क्लेम करता है तब एडवांस क्लेम करने की प्रोसेस में एक ऑप्शन आता है, जिस ऑप्शन का नाम है advance reason. और जब पीएफ मेंबर्स इस ऑप्शन पर क्लिक करता है तब एक बहुत लंबी लिस्ट खुलकर आती है और पीएफ मेंबर्स यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं। और यहीं पर पीएफ मेंबर्स का ये सवाल आता है कि advance reason kya hai. तो अगर बात करें इस सवाल के बारे में तो इस सवाल का जवाब ये है कि जिस कारण के चलते आप अपने पीएफ अकाउंट से पैसा निकाल रहे हैं उसी कारण को advance reason कहते हैं। और पीएफ अकाउंट में कई सारे advance reason अवेलेबल है, इसीलिए जब हम advance reason वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तब वो लिस्ट खुल जाती है। और एडवांस क्लेम करते समय advance reason सिलेक्ट करना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि इन्हीं advance reason पर यह निर्भर करता है कि एडवांस क्लेम के जरिए आपको कितना पैसा मिलेगा। तो एडवांस क्लेम करते समय advance reason सिलेक्ट करना बहुत ही जरूरी है। लेकिन अब यहाँ पर एक सवाल यह आता है कि एडवांस क्लेम करते समय कौन सा advance reason सिलेक्ट करना है। तो देखिए, अगर आप किसी इमरजेंसी के चलते अपने पीएफ अकाउंट से एडवांस पैसा निकाल रहे हैं, जैसे कि पीएफ मेंबर्स की तबीयत खराब है या फिर पीएफ मेंबर्स के परिवार के किसी सदस्य की तबीयत खराब है, तो आप इलनेस advance reason को सिलेक्ट कर सकते हैं। इलनेस advance reason के जरिए आप जब चाहे और जितनी बार चाहे एडवांस क्लेम कर सकते हैं। तो अगर आप इलनेस advance reason को सिलेक्ट करके एडवांस क्लेम करते हैं तो आपको कोई डॉक्यूमेंट नहीं बताना है, सिंपल सा आपको advance reason सिलेक्ट करना है और एडवांस क्लेम कर देना है। आपका क्लेम सेटल हो जाएगा और पैसा आपको मिल जाएगा। वैसे ही एक और advance reason है जो काफी ज्यादा फेमस है और उस advance reason का नाम है construction of house advance reason. अगर आप इस advance reason के जरिए एडवांस क्लेम करेंगे तो आपके पीएफ अकाउंट के एम्प्लॉय शेयर और एम्प्लॉयड शेयर इन दोनों में जितना भी पैसा जमा है लगभग वो पूरा पैसा आपको एडवांस क्लेम के जरिए ही मिल जाएगा। लेकिन इस advance reason को इस्तेमाल करने की एक शर्त है और वो शर्त यह है कि construction of house advance reason के जरिए वही पीएफ मेंबर्स एडवांस क्लेम कर सकता है जिस पीएफ मेंबर्स की पांच साल की सर्विस कंप्लीट हो चुकी हो। ऐसे ही काफी सारे advance reason अवेलेबल है जिन्हें आप सिलेक्ट करके एडवांस क्लेम कर सकते हैं। ये तो मैंने आपको दो advance reason के उदाहरण बताए हैं, आप अपने हिसाब से एडवांस क्लेम को सिलेक्ट कर सकते हैं और एडवांस क्लेम करके अपने पीएफ अकाउंट से पैसे निकाल सकते हैं। बाकी आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो के जरिए advance reason kya hota hai इस सवाल के जवाब को मैं आपको डिटेल में समझा पाया हूं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।